नमस्कार दोस्तों, ज़िंदगी के कई रंग होते हैं, कभी धूप, छाँव, मन में उदासी, खुशी, हर तरह की फीलिंग्स होते हैं, लेकिन समय का जो चक्र है वो किसी के लिए नहीं रुकता है। एक ऋतु आता है, एक ऋतु जाता है और उसमें हमें निरंतर अपने कार्य को करते रहना पड़ता है, क्योंकि अगर समय से हम लोग कोई काम नहीं करेंगे तो समय हमारे लिए नहीं रुकेगा। तो देखिए, इस टाइम पर हम लोग अगस्त के महीने में कौन-कौन से पौधों की cutting लगा सकते हैं। साल भर तो cutting हम लोग लगाते ही हैं, लेकिन इस टाइम पर जो हम लोग cutting लगाएंगे उनमें सक्सेस रेट आपको हंड्रेड वन परसेंट मिलने के चांस होते हैं। बहुत सारे पौधों की cutting जो और सीज़न में हम लोग बहुत मेहनत से लगाते हैं, इस टाइम बहुत ही ईजिली प्रोपागेट कर सकते हैं। तो आज की वीडियो बड़े ध्यान से देखिएगा और फुल देखिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल बटन आइकन ऑल पर सेट कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, और अदर सीजन में हम लोग बोगनवेल की cutting लगाते हैं तो काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगती है, लेकिन इस टाइम पर बोगनवेल की cutting काफ़ी ईजिली से हम लोग लगा सकते हैं। इस टाइम पर आप अगस्त के महीने में लगाएंगे cutting तो काफ़ी आसानी से उनमें जड़ें बनेगी, तो आप बोगनवेल की cutting को ज़रूर लगाएं। दोस्तों, cutting लगाने के लिए हम लोगों को मानसून के सीज़न में, अगस्त के सीज़न में इस तरह की भुरभुरी एकदम वेल ड्रेन्ड सॉइल हमें पॉटिंग लेनी है, जिसमें cutting में पानी रुकनी नहीं चाहिए। देखिए कितनी भुरभुरी है, बालों की मात्रा बहुत ज़्यादा है इसमें। तो मानसून के समय हमें इसी तरह के सैंडी सॉइल में ही cutting लगानी चाहिए। फिर आप किसी डिस्पोजेबल या कबाड़ में cutting लगा सकते हैं। तो सबसे पहले इन दिनों जो हम लोग हाइब्रिड विंका सदाबहार को हम लोग लगाते हैं, इस तरह के डाई बैग की प्रॉब्लम होकर पौधा ख़राब होने लगता है। तो उस पौधे को सेव करने के लिए हम लोगों को उसकी जो अच्छी हेल्दी सी टिप की cutting हम लोग दो से ढाई इंच की लेंगे और उसी पॉट में हम लोग गड़ा सकते हैं या किसी सैंडी सॉइल में भी लगा सकते हैं। बस इस पौधे को हम लोग इसी तरह बचा सकते हैं और मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं। तो एक cutting मैंने इसी तरह से लगाई थी, देखिए कितना शानदार रिजल्ट मिला है। पंद्रह दिन में इतनी सारी जड़ें इनमें बन गई हैं। मानसून में अगस्त के महीने में जड़ें काफ़ी फास्ट बनती हैं। तो इस तरह से एक पौधा मुझे फ्री में ही मिल गया। इस समय आप बेबी सनरोज़ की भी cutting लगा सकते हैं। काफ़ी खूबसूरत पौधा होता है एक सकलेन वैरायटी का। और सुबह-सुबह का ये सीन है और जब से जैसे इसमें धूप पड़ती है इसका फूल खिल जाता है। धूप नहीं मिलेगा तो इसके फूल भी खिलेंगे नहीं। और बहुत ही खूबसूरत अलग-अलग रंगों में वेरीगेटेड और नॉन वेरीगेटेड दोनों तरह के आते हैं। आप लोग देखिए, पंद्रह दिन पहले मैंने इस कुल्हड़ में लगाई थी इसकी cutting बेबी सनरोज़ की, जड़ें कितनी शानदार बनी है। तो आप लोग इस समय जो आपका पौधा ख़राब हो रहा हो या आपको मल्टीप्लाई करना हो, इस तरह के डेढ़ से दो इंच की cutting हमें लेनी है। हाथों से तो ये नहीं टूटा, पर मुझे कैंची से इसे कट करना पड़ा। और इस तरह से देखिए छोटे-छोटे cutting लेनी है, उसी पॉट में गड़ा दीजिए या फिर आप किसी भी डिस्पोजेबल में, कबाड़ में, सैंडी सॉइल में आप इसकी cutting को लगा दीजिए। इस तरह से ये पौधा सालों साल आपके garden में बना रहेगा। देखिए इसको हैंगिंग बास्केट में लगने के लिए ये बिल्कुल रेडी है। बहुत ही शानदार इसकी रिज़ल्ट मिलती है।
नेक्स्ट आप लहसुनिया बेल को भी इस टाइम पे बहुत ही आसानी से लगा सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा एक मेडिसिनल प्लांट है। ये पौधा भी आप जो देख रहे हैं, ये मैंने cutting से ही रेडी की है अपने मदर प्लांट से और ये बहुत ही खूबसूरती के साथ मेरे cutting वाले पौधे में ब्लूमिंग भी आ गई। तो उस cutting वाले पौधे से मैं और फ्री का पौधा बनाऊंगी। और देखिए इस तरह से मैंने cutting ले ली है। तीन चार इंच की भी cutting लगा सकते हैं, दो इंच की भी cutting लगा सकते हैं, जैसी भी आपको cutting मिले बस इसको आप किसी भी पॉट में इस समय आप मिट्टी में गड़ा दीजिए। तो एक मैंने डिस्पोजेबल में देखिए इस तरह की दो cutting डाली हुई थी एक डिस्पोजेबल में, बहुत ही सैंडी सॉइल में। तो देखिए कितनी शानदार जड़ें बनी हैं। इसकी आपको बहुत ही अच्छे से जब जड़ें डेवलप हो जाए आप इसे पॉट पे शिफ्ट कर दीजिए। नेक्स्ट इस टाइम पर अल्टरनेंथ्रा की cutting में बहुत ही ज़्यादा एरियल रूट निकला हुआ रहता है, बस उसको मिट्टी में लेना है और किसी भी पॉट में इस तरह से हमें मिट्टी में गड़ा देना है। बहुत ही अच्छे से इसमें जड़ें बनती है, दो से तीन दिनों में इसमें जड़ें बन जाती है। देखिए ये कितना सुंदर से जड़ बन गया है, बस हर एक नोट से इसमें जड़ें बनते हुए आपको दिखेंगी। बेहद ही खूबसूरत होता है ये, बड़ी पत्तियाँ और छोटी पत्तियाँ दोनों साइज़ में आते हैं। नेक्स्ट दोस्तों इस समय आप वेरीगेटेड फाइकस की भी cutting लगा सकते हैं। पाँच से छः दिनों में इनमें बहुत ही अच्छे से जड़ें बन जाएंगी। इसमें हमें तीन से साढ़े तीन, साढ़े इंच की cutting हम लोग ले सकते हैं और 45 डिग्री एंगल पे कट करना है और एलोवेरा जेल में हमें इस तरह से घुसा कर इसमें एलोवेरा जेल से कोट करना है और इस तरह से किसी भी कंटेनर में हम लोग इसको मिट्टी में अच्छे से हमें प्रेस करना है। तो देखिए इसकी जड़ें देखिए पाँच से छः दिनों में इसमें जड़ें बन गई। हालांकि जड़ें भी बहुत ज़्यादा डेवलप नहीं है, लेकिन आप लोगों को दिखाने के लिए मैंने इसे डिस्टर्ब कर दिया है। पंद्रह दिन में जड़ें बहुत ही ज़्यादा रूट बॉन्ड हो जाने वाली है। देखिए कितना शानदार रिजल्ट मिलता है और फ्री में कई पौधे आप भी अगस्त के महीने में रेडी कर सकते हैं। अब मानसून का जो सीज़न है ऑलमोस्ट बहुत जगह बारिशें हो गई हैं, धीरे धीरे मानसून चला जाएगा, इसका भी फ़ायदा हमें उठाना है। इस टाइम पे आप विंटर garden के लिए कैलनकोई को भी cutting लगा सकते हैं। देखिए एक cutting मैंने लगाई थी, कितने शानदार जड़ें मिली हैं। और ये वेरीगेटेड कैलेंचो का पौधा देख रहे हैं, इसमें रेड कलर के फ्लावर आते हैं, इसकी पत्तियां साल भर बेहद ही खूबसूरत लगती हैं। नेक्स्ट आप, आप इस समय टिकोमा की भी cutting लगा सकते हैं दोस्तों। टिकोमा की cutting बारिश के मौसम में बहुत ही आसानी से लगती है, अदरवाइज़ आप दूसरे सीज़न में लगाएंगे तो आपको एक्स्ट्रा एफर्ट करना पड़ेगा। तो इस तरह से देखिए चार इंच की cutting मैंने ले ली है, ये नोड एरिया आप लोग देख रहे हैं। और एलोवेरा जेल में इस तरह से हमें इसे कोट करना है। एलोवेरा जेल या रूटिंग हार्मोन कुछ भी आप लोग लगा लें, अगर कुछ नहीं है तो हल्दी भी लगा लें और एक भुरभुरी सॉइल में डिस्पोजेबल में आप इसे दबा दें, तो इस तरह से आपको cutting लग जाएगी। नेक्स्ट आप पेडिलेंथस की भी cutting इस टाइम पे लगा सकते हैं। इसकी cutting आप जब लेंगे इसमें देखिए वाइट वाइट मिल्की सैप निकलता है, इसको हमें चार से पाँच घंटे सूखने के लिए देना है, उसके बाद ही हमें इस cutting को लगाना है। तो देखिए ये कुछ दिनों पहले मैंने इसकी डिस्पोजेबल में लगाई थी और कितना अच्छा से वो cutting रेडी हो गया है मेरा। बस ऐसे इस तरह से दो नोट मिट्टी के नीचे देना है, दबाना है। तो ये देखिए आप लोग कितना ज़्यादा आसानी से ये cutting से लग जाता है। इसे पेडिलेंथस कहते हैं या डेविल्स बैकबोन के नाम से भी जाना जाता है, या जिगजैग भी, जिगजैग प्लांट भी जाना जाता है।
इस टाइम पे आप मोगरा की भी cutting लगा सकते हैं। तो कुछ दिनों पहले मैंने इसे मोगरा की cutting लगाई थी। चार पाँच cutting लगाइएगा तो आपको एक दो cutting सक्सेस होगी और cutting हिलनी भी नहीं चाहिए। तो इस तरह से देखिए कितना ज़्यादा रूट बॉन्ड हो गया है मेरा cutting का लगा हुआ, इसकी जो जड़ें निकली हैं वो cutting में बहुत ही शानदार रिजल्ट मिला है। देखिए अब इसे पॉट में आप आराम से शिफ्ट करेंगे तो फ्री का आपको एक पौधा मिल गया। नेक्स्ट इस टाइम पर बहुत ही ज़्यादा जो स्वीट पोटैटो वाइन वेरीगेटेड और रेड वाली वैरायटी मैंने लगाई थी, इसकी जड़ें मैं आप लोगों को शो कराती हूँ। वेरीगेटेड या नॉन वेरीगेटेड या ग्रीन वाली कोई सी भी वैरायटी लेंगे, मानसून के समय में इसमें शानदार जड़ें बनती हैं, बहुत ही आसानी से cutting लग जाता है। हफ्ते भर में ही इसमें इतनी जड़ें बन गई कि आपस में ही ये उलझ गया और निकल नहीं रहा था। तो इसकी cutting बहुत ही आसानी से लगती है, तीन दिनों में ही इसमें जड़ें हो जाएगी। और आपको अगर cutting ग्रो नहीं होती तो आप पानी में भी इसे प्रोपगेट कर सकते हैं। तो चलिए इस तरह से देखिए हमें तीन तीन इंच की, ढाई ढाई इंच की cutting लेनी है, बस मिट्टी में से खोद देना है और बस आपका cutting तीन दिन में जड़ें बना देगा। अगस्त के महीने में दोस्तों आप लोग श्रीलंकन टगर को भी आसानी से प्रोपागेट कर सकते हैं। ये बहुत ही खूबसूरत पौधा होता है और इसकी cutting मैं फर्स्ट बार लगा रही हूँ। रिज़ल्ट आप लोगों के साथ जब लग जाएगा तो ज़रूर शेयर करूँगी। तीन इंच की cutting मैंने ली है और नीचे की पत्तियों को खाली कर कर नोड एरिया क्लियर कर लिया है और एलोवेरा जेल में इसे मैंने कोट कर ली है और फिर मैं इसे एक अच्छी वेल्डेड सॉइल में इसे मिट्टी में दो से तीन नोड मिट्टी में गड़ा दूँगी। इस तरह से दोस्तों लगाने के बाद हमें यही वाला नोड एरिया होता है, इसे ही इतना मिट्टी के नीचे देना है और cutting लगाने के बाद खूब अच्छे से मिट्टी को दबा देना है जिससे कि cutting हिले नहीं और उसमें फंगस क्रिएट नहीं हो। नेक्स्ट दोस्तों इस समय आप थम्बर्जिया इरेक्टा की भी cutting लगा सकते हैं, इसके फूल काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत होते हैं। जब आप थम्बर्जिया इरेक्टा के cutting को लगाएंगे तो उस cutting में पत्तियां तो पहले से आ जाती हैं पर जड़ें थोड़े धीमे से इसमें बनता है। जिस प्रकार गुलाब और बोगनवेलिया में पत्तियां पहले आ जाती हैं और जड़ें बाद में बनती हैं, उसी तरह इसका भी वही हाल होता है। तो इसकी भी हम लोग तीन तीन से चार चार इंच की cutting हम लोग लेंगे और दो तीन cutting लगाएंगे तब जाके एक cutting दो cutting सक्सेस होती है। तो इस तरह से दो cutting मैं लगा रही हूँ और वो मदर प्लांट भी मैंने cutting से ही रेडी करी थी लास्ट ईयर मानसून के टाइम पे। बस इस तरह से नीचे की पत्तियों को हमें खाली करते हुए नोड एरिया को क्लियर करना है। यही नोड एरिया से ही जड़ें डेवलप होती हैं, जिस जगह पे पत्तियां लगी हुई होती है वही नोड एरिया होता है। एलोवेरा जेल में कोट करना मत भूलिएगा क्योंकि मानसून का समय है, अगस्त का महीना है, अगस्त में भी अच्छी खासी बारिशें देखने को मिलती हैं। सो इस समय हम लोग cutting लगाएंगे तो हंड्रेड वन परसेंट हमें cutting सक्सेस रेट मिलेगी। तो इस तरह से देखिए किसी भी पॉट की मिट्टी गुड़ाई कर लीजिएगा, मिट्टी को हल्का कर लीजिएगा, या फिर अगर आप स्पेशल मिट्टी रेडी करें भुरभुरी सैंडी सॉइल तो उसमें तो नहीं लगने का सवाल नहीं है, वरना किसी पॉट में आप गड़ा रहे हैं तो उसकी मिट्टी को थोड़ी भुरभुरी ज़रूर बना लीजिएगा। बस इसको अब हमें मिट्टी के नीचे दबाते चले जाना है।
और फिर हिलाना डुलाना नहीं है बार बार हमने cutting को निकाल कर चेक नहीं करनी है। मानसून का एक ये फ़ायदा होता है कि हमें वाटरिंग का खास ख्याल नहीं रखना पड़ता है, भगवान खुद ही उसमें वाटरिंग करा देते हैं, जिससे कि cutting हिलने डुलने के चांस कम हो जाते हैं। इसलिए भी मानसून में cutting ज़्यादा लगती है, सक्सेस ज़्यादा मिलता है। नेक्स्ट दोस्तों, इस समय बेहद ही खूबसूरत फूलों का पौधा गौरी चौरी येलो येलो, इसमें बहुत ही खूबसूरत फ्लावर्स आते हैं। इसकी भी cutting इस समय आप लगाएंगे तो बिना किसी मेहनत के ही आपको हंड्रेड वन परसेंट रिजल्ट मिलने वाला है। नीचे के पत्ते को खाली करते हुए चार इंच की cutting लेना है, एलोवेरा जेल में डिप करना है और दो से तीन नोड हमें मिट्टी के नीचे अच्छे से दबाना है। मानसून के दौरान थोड़ी पत्तियाँ भी आप पौधे में रखोगे तो उससे कोई नुकसान नहीं होगा, क्योंकि मौसम में बहुत ज़्यादा नमी बनी हुई होती है, जिससे कि पत्तियां खराब भी नहीं होती है, पौधे पे कोई स्ट्रेस भी नहीं पड़ता है। नेक्स्ट इस समय आप लोग ड्रेसिना की किसी भी वैरायटी की cutting को आंख मूंद करके लगा लीजिए और आपको बहुत ही ज़्यादा सफलता मिलेगी। नीचे की पत्तियों को ज़रूर हटा लीजिएगा क्योंकि नोड एरिया क्लियर रहता है। और cutting लगाते समय हमें इस बात का ध्यान रखना है कि cutting की पत्तियां मिट्टी में चिपके नहीं, जिससे कि फंगस क्रिएट होने का डर बना रहता है। फिर एलोवेरा जेल में हमें ज़रूर कोट कर लेना है। अगर रूटिंग हार्मोन है तो वो भी आप दे सकते हैं। और इस तरह से देखिए इसमें तीन चार नोड आपको मिट्टी के नीचे अच्छे से इसको दबा कर प्रेस करना, जिससे कि कोई भी एयर पॉकेट ना रहे, जिससे कि cutting में सड़न की कोई समस्या देखने को नहीं मिलेगा। इस समय आप लोग वडेलिया की cutting भी लगा सकते हैं। देखिए कुछ दिनों पहले मैंने लगाई थी, पंद्रह दिन से बीस दिन हो गया है। हालांकि इसकी cutting तो चार से पाँच दिनों में लग जाती है, लेकिन जड़े का इस तरह का जो विकास देखने को मिलता है वो पंद्रह दिन के बाद ही देखने को मिलता है। तो इस तरह से आप वडेलिया की cutting लगाएं। ये वेरीगेटेड बोगनबेल का cutting मैं रोड साइड से लेकर आई थी, तो ये ब्राउन वाला पार्ट है और ये ग्रीन वाला पार्ट है, तो दोनों को मैं लगा के देखूंगी कि कौन सा जल्दी लगता है। बोगनबेल की cutting लगाइएगा तो कांटों का बड़ा ध्यान रखिएगा, क्योंकि कांटों से सावधानी पूर्वक हमें इसकी cutting को निकालना है। और इस तरह से देखिए चार cutting मैंने रेडी करी है, दो ग्रीन cutting है और दो सेमी हार्डवुड cutting है। तो कौन सा cutting लगेगा ये मुझे भी देखना है। जो उनसे भी cutting आपको रोड साइड फ्री में मिले आप उसे लगाने के लिए ज़रूर कोशिश करें। बोगनबेल की cutting काफ़ी लंबे समय तक हमें उसे स्थिर रखना पड़ता है। तो इस तरह से मैंने एक भुरभुरी सॉइल में पॉट में भर ली है, उसे वाटरिंग से पहले गीला कर लिया है। सूखी मिट्टी में cutting हमें नहीं लगानी है, मैं कोई भी रिस्क नहीं लेना चाहती, इसलिए मैं रूट हार्मोन का प्रयोग कर रही हूँ, क्योंकि ये cutting मुझे बहुत ही मुश्किल से मिली है और मैं चाहती हूँ कि ये हंड्रेड परसेंट सक्सेस हो। तो पानी में गीला करने के बाद मैं रूटिंग हार्मोन में से कोट करी तो काफ़ी आसानी से रूटिंग हार्मोन इसमें चिपक गया है इस तरह से, या फिर आप फंगीसाइड भी लगा सकते हैं। तो cutting में रूटिंग हार्मोन लगाने के बाद मैं इसे मिट्टी में लगा दूंगी। अच्छे से हमें कोट करना है ताकि कहीं से भी सड़न पैदा ना हो और cutting आराम आराम से हमारा लगते चले जाए।
तने के जहाँ से हम लोग तने के भाग से हम लोग पत्तियाँ खाली किए हैं, कांटा को हम लोगों ने हटाया है, उसे ही नोड एरिया कहते हैं। बस इस तरह से हल्का सा तिरछा कर कर हमें मिट्टी में देकर बहुत ही जेंटली प्रेस कर देना है, जिससे कि cutting ज़्यादा हिले डुले नहीं। इसी तरह मैं अब फंगीसाइड में डुबा कर आपको cutting लगाना बता रही हूँ। तो फंगीसाइड में दबाने से, cutting लगाकर लगाने से उसमें भी सड़न पैदा होने का चांस कम हो जाता है। तो इस तरह से आपको हंड्रेड वन परसेंट रिज़ल्ट देखने को मिल जाएगा। तो आप भी इसी तरह से भुरभुरी सॉइल में फंगीसाइड या रूट हार्मोन या एलोवेरा जेल जो भी मिले cutting लगाइएगा। और इसमें पहले पत्तियाँ आती हैं, याद रखिएगा कि जड़ें कम स्लोली डेवलप करते हैं, तो इसीलिए आप पत्तियाँ देकर इसे हटाने की या निकालने की कोशिश ना करें। जब तक कि छः महीने नहीं हो जाए आप बोगनबेल की cutting को हिलाइएगा डुलाइएगा बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल गुलाब वाला ही फंडा इसमें काम करता है। तो रोड साइड से मुझे जैसी भी cutting मिली, soft wood, semi hard wood, तो मैंने सबको लगाई, मौका नहीं छोड़ा। इसी तरह आपने भी करनी है और फंगिसाइड ज़रूर देकर हमें इसमें वाटरिंग करना है, जिससे कि फंगस वगैरह लगने का चांस नहीं हो, क्योंकि बहुत ही मुश्किलों से मुझे ये वेरीगेटेड बोगनविलिया की cutting मिली है। नेक्स्ट दोस्तों, इस समय आप नाग चंपा की भी cutting आप लोग काफ़ी ज़्यादा आराम आराम से लगा सकते हैं। नाग चंपा एक बेहद ही खूबसूरत, इसकी पत्तियाँ नाग के समान होती है और पुष्प जो होता है वाइट वाइट होता है। इसकी cutting को हम लोग लेकर चार पाँच घंटे रेस्ट छोड़ेंगे और उसके बाद ही इसको हम लोग मिट्टी के नीचे तीन से चार इंच की cutting, मतलब सॉरी चार से पाँच इंच की cutting हम लोग लेंगे। छोटी छोटी cutting भी लग जाती है और अच्छे से मिट्टी में हमें दबाना है। ध्यान रहे जब हम लोग cutting को निकालते हैं तो उसमें से एक मिल्की सैप निकलता है, दूध जैसा तत्व, उसको सुखाने के बाद ही इसको हमें लगाना है। और देखिए कितने एक cutting लगाई थी मैंने, पंद्रह दिन में ही कितनी ज़्यादा इसमें जड़ें भर गई हैं। ये डिस्पोजेबल इसके लिए छोटा पड़ने लगा है। नेक्स्ट दोस्तों, इस स्थल कमल का आप लोग इस समय cutting लगाइएगा तो बहुत जल्दी मल्टीप्लाई होता है, काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत इसके फूल होते हैं। दुर्गा माँ को भी काफ़ी ज़्यादा प्रसन्न होता है ये फूल। तो ये फूल आप घर में लगाना भी काफ़ी शुभ होता है। तो देखिए इस तरह से चार इंच की cutting, पाँच इंच की मैंने ले लिया है एक cutting, और इसको इसके नीचे की पत्तियों को हटाते हुए 45 डिग्री एंगल पे हमें कट करना है। और एलोवेरा जेल में आप डुबा दीजिए, चाहे रूटिंग हार्मोन लगा लीजिए, उसके बाद आपने इसे मिट्टी में लगा देना है। ये बहुत ही आसानी से इन दिनों लग जाता है मानसून के समय। पत्तियाँ थोड़ी थोड़ी छटाई कर सकते हैं, कुछ पत्तियों को आप पौधे में छोड़ भी सकते हैं। तो इस तरह से पानी में गीला करने के बाद रूटिंग हार्मोन लगाने से बहुत ही बढ़िया से रूटिंग हार्मोन चिपक जाता है और किसी टूल से छेद करने के बाद हमें फिर cutting को लगा देना है। इस तरह से देखिए ये लग गया है, ये अभी मैं cutting लगा रही हूँ और थोड़े दिनों के बाद मैं आप लोगों को दिखाती हूँ कि cutting किस तरह से ग्रोथ कर रहा है। और वाटरिंग करना ज़रूर भूलिएगा नहीं, ज़रूर करिएगा। तो इस तरह से देखिए इसकी cutting लग गई है, काफ़ी ज़्यादा घास फूस भी उग गए हैं। तो स्थल कमल का cutting लगाना काफ़ी आसान होता है। नेक्स्ट इस टाइम पे जो हम लोग cutting लगा सकते हैं वो है कनेर का। ओलिएंडर भी इसे कहते हैं, बहुत ज़्यादा खूबसूरत होता है और भर भर कर गुच्छों में इसमें फूल खिलते हैं। तो इस समय ओलिएंडर या कनेर का cutting हम लोग लेंगे, एलोवेरा जेल या रूटिंग हार्मोन जो भी आपको मिले उसमें कोट ज़रूर कर लीजिए। किसी टूल से छेद कर कर अच्छे से हमें सारे cutting को दबाते हुए चले जाना है। तो इस तरह से हम लोग इसकी cutting को लगाएंगे। इस समय आप क्रिसैंथेमम की भी cutting लगाना मत भूलिएगा। तो देखिए दो दो इंच की cutting मैंने ली है और नीचे की पत्तियों को खाली करके इस तरह से cutting रेडी कर ली है। एलोवेरा जेल में डिप करने के बाद देखिए किसी मिट्टी वाले पॉट में इसे हमें रखना है, जिससे कि यह सर्कुलेशन बना रहे, ओवर वाटरिंग का खतरा नहीं हो। तो इस तरह से बहुत सारा cutting हम लोग इस समय लगाएंगे तो विंटर garden काफ़ी ज़्यादा आसान होने वाली है, सुंदर होने वाली। तो एक जड़े में निकाल कर आपको दिखाती हूँ कितने अच्छे से इसमें जड़ें देखिए डेवलप हो गई हैं। और फर्स्ट पॉटिंग भी मैंने कुछ को दे दिया है। तो इस तरह से आशा करती हूँ काफ़ी ज़्यादा आप लोग cutting लगाएंगे। जिस तरह से मैंने कई सारे मुफ्त में पौधे रेडी करी है, तो जहाँ हम लोग पाँच छः cutting लगाते हैं उनमें हमारा तीन से चार cutting ही चल पड़ता है। किसी किसी पौधे में हंड्रेड परसेंट रिज़ल्ट मिलता है, किसी पौधे में नहीं मिलता है रिज़ल्ट। तो जहाँ चार पाँच cutting हम लोग दस cutting लगाएंगे तो चार पाँच cutting तो ज़रूर ही सक्सेस मिलेगा हम लोगों को। तो आशा करती हूँ आज का वीडियो आप सभी को बहुत ही पसंद आया हो। पसंद आए तो एक लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। इसी के साथ आप लोगों से विदा लेती हूँ। बाय दोस्तों, टेक केयर, हैप्पी gardening.